कानपूर में अब तक कुल 74 मामले सामने आ चुके हैं अब प्रत्याशे तोर पर बढ़े कोरोना मरीजों की संख्या के बाद जिला प्रसासन कड़ाई से लोगों को लॉक्टाउन का पालन कराने से लगी हुई है बिना काम घूम रहे लोगों को मुर्गा बना कर खर से ना निकलने को कहा कानपूर पोलिस निरंतर हर चुराहे पर हर नाके पर अपनी गिद नजर गड़ाई है और बिना वचा घूमने वालों के खिलाफ कड़ाई से पेस आ रही है बताते ही चले कि कानपूर में 20 तारिक को लोगडाउन खुलने के आसार लगाए जा रही थे लेकिन अचानक से 74 पॉजिटिव पाये जाने पर जिला प्रसासन कड़ी कारवाई करने के आदेश दे दिये है मामले बढ़ने पर पूरे कानपूर में अब तक 17 स्थानों को हाट स्पॉट खोशित किया जा चुका है हम आपको बता दे कि अभी तक पुलिस प्रसासन रोडों पर निगरानी कर रहा था इसके बाद संक्रमन का खत्रा बढ़ता चला जा रहा है जिसको देखते हुए पूरा पुलिस प्रसासन गलियों में भी जाकर लोगों को घर में रहने के लिए अपील कर रही है ताकि संक्रमन का खत्रा बढ़ना सके इसलिए जो लोग रोड पर या गलियों पर घूमते नजर आते हैं उन पर सक्त से सक्त करवाई की जा रही है रोड पर खुली दुकानों को देखते हुए पुलिस प्रसासन ने उन लोगों को बताया कि आप लोग सोसल डिस्टेंस का पालन करें इसके बाद होम डिलीवरी के जर्ये से वो भोगताओं को समान पहुचाएं कोई भी जद्धा रोड पर बेफिजूल में ना दिखाई दे साथी डोन कैमर से भी नजर रखी जा रही है जो भी लंगन करता पाया जा रहा है उस पर थारा 188 के तहट करवा ही की जा रही है कानपूर से समवादाता हिमान सूस सिर्वास्तो की रिपोर्ट वरावा प्रसाशन भी हर्च और आपर मुस्ताद है और आमागवन जो भाहन निकलने जहुरत मन समान लेने के लिए उनके लिए खाली सूट दी गई है आपकर अगर कोई एज समत निकलते है तो उन पर सब्सक्त कारबाई करे आती है आति भी भर भी और शान भी हर्ए और गलुए जासा ही को भी और गजाए हुए और आप देशकितेए पर खानों में ट्रावर राता है आपको पता दें इस चैनल के मास्यम से आपको यह अपील करता हूँ अपने परवार के साथ दुरचित रहे हैं और अपने परवार के साथ दुर्चित समय विताएं क्योंकि इस करोना वारेश की सहुंतर पाये जा रहे हैं तो इसमें कहीं न कहीं लोगों के अंदर भी यही अफंचा है कि लोग घरों से बहुत कम ही निकल लाए और रोद अपर बरावर सन्नाट्या पसरा हुआ है अपने परवार के साथ रहे हैं आपने परवार के साथ रहे हैं अपने परवार के साथ रहे हैं